हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे cholesterol kya hota hai, कोलेस्ट्रॉल कितने टाइप्स का होता है। इसके अलावा Triglyceride के बारे में भी हम जानेंगे। कोलेस्ट्रॉल एक स्टेरॉल है, स्टेरॉल ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका formula C seventeen H twenty eight O. ये type of lipid wax substance है जो हमारे ब्लड में पाया जाता है। अब हमारी बॉडी को हेल्दी सेल्स बनाने के लिए कोलेस्ट्रॉल की ज़रूरत होती है और जैसा कि हम जानते हैं कि हाई कोलेस्ट्रॉल हमारे लिए घातक होता है। हाई कोलेस्ट्रॉल के कारण हमारे अंदर हार्ट डिसीज जैसे रिस्क इंक्रीज होते हैं और हाई लेवल ऑफ कोलेस्ट्रॉल के कारण हमारे ब्लड वेसल्स में फैट डिपॉजिट जमा होने लगता है। कोलेस्ट्रॉल टू टाइप्स के होते हैं, LDL bad cholesterol, low density lipoprotein के नाम से इसे जाना जाता है। दूसरा HDL good cholesterol, HDL का फुल फॉर्म है high density lipoprotein. LDL cholesterol को Bad cholesterol इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो हमारी आर्टरीज के अंदर फैट का बिल्डअप करता है, जिसको हम अथेरोस्क्लेरोसिस के नाम से जानते हैं। अथेरोस्क्लेरोसिस मतलब आर्टरीज के अंदर फैट का जमा होना, जिसके कारण क्या होते हैं हमारी आर्टरीज नैरो हो जाती है और इसके कारण हार्ट अटैक, स्ट्रोक और पेरिफेरल आर्टरी डिसीज का खतरा, रिस्क बढ़ जाता है। HDL cholesterol को Good cholesterol के रूप से जाना जाता है क्योंकि कोलेस्ट्रॉल की हेल्दी लेवल हमको प्रोटेक्ट करती है हार्ट अटैक और स्ट्रोक से। HDL good cholesterol LDL bad cholesterol को कैरी करता है, आर्टरीज से उसको लीवर तक पहुंचाता है। लीवर में क्या होता है, LDL का ब्रेकडाउन होता है और उसको बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। अब प्रॉब्लम यह है कि HDL cholesterol पूरी तरह LDL cholesterol को बॉडी से बाहर नहीं निकाल पाता है, वो केवल LDL cholesterol का एक तिहाई या एक चौथाई हिस्सा ही बॉडी से बाहर निकाल पाता है। या फिर ये कह सकते हैं हम कि HDL एक तिहाई या एक चौथाई हिस्सा ही LDL का कैरी करता है। Triglyceride एक मोस्ट कॉमन टाइप का फैट होता है बॉडी के अंदर जो हमारी डाइट से एक्सेस एनर्जी को स्टोर करता है। यदि हमारी आर्टरीज के अंदर Triglyceride का लेवल हाई हो जाएगा, Bad cholesterol का लेवल हाई हो जाएगा और Good cholesterol का लेवल कम हो जाएगा, जिसको हम कंबाइंड हाइपरलिपिडमिया भी बोलते हैं, ऐसा यदि होता है तो हमारे शरीर के अंदर हार्ट अटैक और स्ट्रोक के जो संभावना है वो बढ़ जाएगी, खतरे बढ़ जाएंगे।